Hello everyone, you all are watching IAS Simplified और आज है हमारा 30 मार्च। 30 मार्च एक करंट अफेयर। जो भी मेरी सोर्स रहती है करंट अफेयर के लिए वो press information bureau of India, the Hindu, Indian Express को मैं यूज़ करता हूँ। साथ में ही बहुत सारे गवर्नमेंट की वेबसाइट्स को भी यूज़ करता हूँ। और एक अप्रैल से मैं कोशिश करूँगा, कोशिश नहीं, hundred percent definitely I will bring current affair in the morning session only. लगभग दस ए एम से पहले आपको मिल जाएगी करंट अफेयर, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। आज है करंट अफेयर। देखिए सबसे पहला न्यूज़ है ना, सऊदी अरेबिया, इन्होंने ज्वाइन किया है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को। ज्वाइन किस तरीके से किया है? इन्होंने ज्वाइन किया है एज ए डायलॉग पार्टनर की तरह, ठीक है। पहले मैं आपको बता दूं कि जो स्टेटस होता है पार्टनरशिप का वो तीन तरीके का होता है। एक तो परमानेंट मेंबर्स होते हैं, एक ऑब्जर्वर स्टेटस को कैरी आउट करते हैं, एंड तीसरे होते हैं डायलॉग पार्टनर्स, ठीक है ना। चलिए अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए देखिए बात तो बहुत पहले ही चली आ रही थी, ये मेमोरेंडम पे साइन बहुत पहले ही हो चुकी थी। सऊदी अरेबिया के किंग, जो किंग सलमान बिन अब्दुल्लाजीज हैं, उन्होंने ऑलरेडी इस मेमोरेंडम पे साइन किया था in presence of Chinese president Xi Jinping. कब किया था? तो दिसंबर में लास्ट ईयर। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि एससीओ के अगर हम लोग बैकबोन मेंबर्स की बात करें, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैकबोन बैकबोन मेंबर्स की बात करें तो चाइना एंड रशिया इसमें बहुत ज़्यादा इंटीग्रेटेड पार्ट लेता है। और इसके साथ साथ भी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इससे पहले हम लोग एक चीज़ समझ लेते हैं कि बेसिक बेसिक समझ लेते हैं सऊदी अरेबिया के बारे में। सऊदी अरेबिया की कैपिटल रियाद है, सऊदी अरेबिया की करेंसी सऊदी रियाल है, ठीक है। अब हम लोग आगे मूव करते हैं थोड़ा। देखिए और जो बेसिक, देखिए अब हम लोग एससीओ के बारे में जान लेते हैं कि इसकी स्टैब्लिशमेंट जून 2001 को हुई थी। China, Russia main core members and several Central Asian countries जैसे उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, ठीक है ना। टोटल एट फुल टाइम्स मेंबर्स हैं। एंड बेसिक इसका काम क्या है, यह एक अलायंस है जो कि फोकस करता है पॉलिटिक्स पे, इकोनॉमिक्स पे and security in the Eurasian region. अब आप कहोगे यूरेशिया क्यों आ गया, Europe plus Asian, Central Asian regions, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि रशिया भी आ रहा है ना, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, रशिया के साथ सबसे बड़ी बाउंड्री बनाने वाली कंट्री कौन सी है, ठीक है। <clears throat> अब चलिए एससीओ में एज ऑफ नाउ अगर हम लोग अभी की बात करें तो टोटल एट मेंबर्स हैं, जिसमें फोर ऑब्जर्वर स्टेटस है एंड बहुत सारे डायलॉग्स पार्टनर हैं, ठीक है ना, इंक्लूडिंग तुर्की। अब आपको एक चीज़, तुर्की कह लीजिए, नाम चेंज हुआ है। अच्छा एक चीज़ और, और आप समझ लीजिए, इंडिया की स्टेटस क्या है ये आपको बतानी है, ठीक है ना, कमेंट सेक्शन में। चलिए अब देखिए जैन धर्म की बात कर लेते हैं, सॉरी बुद्धिज्म की बात कर लेते हैं। बुद्धिज्म में एक हायरार्की होता है लीडर्स की, जो गुरु होते हैं उनकी हायरार्की होता है। तो एक तीसरे नंबर की जो हायरार्की होती है ना, उसको अपॉइंट किया गया है किनके द्वारा, तो दलाई लामा जी के द्वारा। जो अभी के दलाई लामा हैं वो चौदहवें दलाई लामा हैं। उन्होंने एक आठ साल के बच्चे जो कि मंगोलियन ओरिजिन है, लेकिन वो अभी है यूएस में, ठीक है, इसको बन, इनको बनाया है दसवां कालका जेत्सुन धम्पा रिम्पोचे, या उस पोस्ट का या उस पोजीशन का नेम है, जो कि तीसरा सबसे हाईएस्ट रैंक है तिब्बतियन बुद्धिज्म में। बुद्धिज्म के डिफरेंट टाइप के टाइप्स होते हैं, तिब्बतियन बुद्धिज्म सबसे टॉप मोस्ट माना जाता है। अब आप मुझे एक चीज़ बताइएगा कि पहला और दूसरा पोस्ट की नेम क्या है। मैं ये इसलिए पूछ रहा हूँ कि अगर आप गूगल भी करके समझ लोगे एक बार तो कभी किसी एग्जाम में आपको ये देखने को मिल सकता है, ठीक है। यह जो सेरेमनी है ये ऑर्गेनाइज किया गया धर्मशाला में, जहाँ पे दलाई लामा जो 87 साल के हैं वो अभी एग्जाइल पे रह रहे हैं। आपको पता होगा चाइना ने इनको बाइकआउट कर दिया था, चाइना से भी ये एग्जाइल होके फिर इंडिया में आए थे, याद रखिएगा। और ये जो आठ साल का बच्चा है ना, वो वह बेटा है एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर का, यूनिवर्सिटी प्रोफेसर प्रोफेसर का सन है, और ये जो है ना वो ट्विन ब्रदर है, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे में दलाई लामा, ठीक है ना, named a new Panchen Lama the second most important figure in the faith. अगर दूसरी फिगर की फेथ की बात कर ले तो पंचेन लामा को दूसरा फिगर बताया गया, ठीक है ना। चलिए अब एक बहुत ही बड़ा इशू चल रहा है हमारे कंट्री में, यूपीआई नो लॉन्गर फ्री। क्या ये सही है या गलत है, इसको हम लोग समझ लेते हैं। बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है, लोग कह रहे हैं, <clears throat> इवन मैंने यूपीएससी एस्पिरेंट्स के भी स्टेटस, व्हाट्सएप स्टेटस पे देखा है कि government will not allow to just use UPI as of now free. तो ये कोई बात नहीं है, आपको थोड़ी सी सर्च करके, थोड़ी सी रिसर्च करके ही बातों को समझना चाहिए, बोलना चाहिए, ठीक है। तो देखिए आखिर ये है क्या। एनपीसीआई एक बॉडी है, ठीक है, उसके बारे में समझ लेते हैं। National payment corporation of India, जिसको एनपीसीआई कहते हैं, उन्होंने इश्यू किया है एक सर्कुलर जिसने सजेस्ट किया है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, जिसको कहते हैं पीपीआई, प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट जिसको कहते हैं पीपीआई, वो चार्ज करेगी किसको, तो मर्चेंट्स ट्रांजैक्शंस को। याद रखिएगा, मर्चेंट ट्रांजैक्शंस को on unified payment interface UPI पे। अब आप कहोगे से तो हम भी इफेक्टेड हो रहे हैं ना। देखिए, एक मान लीजिए पेटीएम है, ठीक है, एक तो आप यूपीआई से UPI bank to bank direct transfer करते हो। एक मिनट में आपको बताता हूँ। तो इस सिनेरियो को हम लोग समझते हैं, ठीक है। देखिए, जैसे मान लीजिए ये हमारा, जिस मर्चेंट जिसको भी हम भेज रहे हैं पैसे, ठीक है, ये हमारा बैंक अकाउंट है, ये उनका बैंक अकाउंट है, और यहाँ से यहाँ हम लोग ट्रांसफ़र कर रहे हैं वाया यूपीआई, ठीक है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। लेकिन पेटीएम, गूगल पे, ऐसे कुछ एक वॉलेट का कंसेप्ट है पेटीएम एंड फ़ोनपे का, कि वहाँ पे एक वो अपनी एक वॉलेट क्रिएट करते हैं। क्लियर है? वो क्या करते हैं कि आप अपने बैंक से पैसे मेरे वॉलेट में भेजो, फिर मैं क्या करूँगा, उस वॉलेट से ट्रांसफ़र करूँगा स्पेसिफाइड पेमेंट्स को। तो यहाँ पे जो स्टोर होगा ना पेमेंट, इस पे लगेगा आपको 1.1%, ये कह रहा है, और वो भी मर्चेंट के सेंडिंग और रिसीविंग एंड पे लगेगा। आप एक बात याद रखिएगा, इससे आपको कोई लेना देना है नहीं। आप तो यूपीआई जो कर रहे हो वो as of as of now normal ही चलेगा, उसमें कोई चेंज नहीं है, कुछ भी उसमें चार्जेस नहीं है। लेकिन ये जो मर्चेंट का जो बीच में एक वॉलेट का इश्यू है ना, वो क्रिएट करता है। जैसे मान लीजिए मैं आईआरसीटीसी पे अपनी अकाउंट को जैसे टिकट काटता हूँ, ठीक है, मैंने मान लो मैं फाइव के फाइव थाउजेंड की एक टिकट काट ली आईआरसीटीसी से, पेटीएम वाया जो मेरा एजेंट था वो पेटीएम था। अब जैसे मुझे वो कैंसिल करना पड़ रहा है टिकट, तो जो पेमेंट होता है ना वो यूपीआई वॉलेट में चला जाता है। वॉलेट में चला गया तो आपको डेफिनेट कुछ चीज़ें होंगी वहाँ यूज कर सकते हो उस पैसे को। जैसे आप गो आई यूज़ करोगे उसमें भी यही फंक्शंस है। तो ये एक तरीके का मिसयूज़ है। आप अगर अगर इसको स्लाइड डिफरेंट तरीके से देखोगे तो एक तरीके का मिसयूज है। गवर्नमेंट क्या कह रही है कि अगर 2000 से ऊपर आप लगाते हो तो 1.1% हम आप इस पर चार्ज चार्ज करेंगे। इसके बारे में और डिटेल से हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए, अब देखिए इशू किया गया एनपीसीआई के द्वारा एक सर्कुलर कि प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, ये जो पीपीआई है ना वो उसी वॉलेट को कहते हैं। प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट जो है ना वही वॉलेट को कहते हैं, ठीक है। वो अब चार्जेबल होगा किस पे, तो मर्चेंट ट्रांजेक्शन्स किस चीज़ से, वाया यूपीआई के थ्रू। मैंने आपको समझा दिया। यू एनपीसीआई ने इंट्रोड्यूस किया है एक इंटर इंटरचेंज चार्ज। अब देखिए आपको लगता होगा पैसा इस अकाउंट से इस अकाउंट में गया, बीच में वॉलेट में गया, तो यहाँ पे कुछ फंक्शन हो रहा है ना, तो ये फंक्शन कुछ कोई तो एम्प्लॉय कर रहा होगा ना, कुछ तो लोग कर रहे होंगे मिलके, तो उनको तो मेहनत लग रहा होगा, उनको टाइम लग रहा होगा, उससे एक्सपेंसेस लग रहे होंगे कंपनी के। तो यहाँ पे वो उस खर्च को निकालने के लिए, बेयर करने के लिए आपको वो पेमेंट करना पड़ेगा 1.1% का, ठीक है ना। और ये कब से लागू हो रहा है, चार्ज है आपको 1.1% ऑन मर्चेंट यूपीआई ट्रांजेक्शन, जितनी ट्रांजेक्शन करेंगे उसकी 1.1%। और ये जो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट लागू हो रहा है वो अप्रैल एक से हो रहा है, ठीक है। इसीलिए कभी भी किसी फेक न्यूज़ पे दौड़िए मत, एनपीसीआई ने खुद खुलासा किया है इसका, ठीक है। अब देखिए क्लियर है ये तो सारा चीज़ें मैंने बता दी आपको। और एनपीसीआई जैसे ये हल्ला हो गया ना, हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा हल्ला होता है, मैंने इवन एस्पिरेंट्स को भी देखा डालते हुए पीडी वो व्हाट्सएप स्टेटस पे, तो आप तो उन्होंने क्लैरिफाई किया कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ये सिर्फ मर्चेंट्स पे लगेगा और सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट पर लगेगा, जैसे वॉलेट, ठीक है ना। अब चलिए पीपीआई मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है, इसमें कुछ समझने की जरूरत है नहीं, तो इस पर ज़्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं है। चलिए अब देखिए एक नए current अफेयर की तरफ मूव करते हैं। कह रहा है सेंटर सेंटर ने अप्रूव किया है 800 करोड़ रुपया को, लगभग चौहत्तर सौ बत्तीस seven thousand four hundred thirty two public electric vehicle charging station को बिल्ड किया जाएगा, बनाया जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली ईवी जो है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल कंसेप्ट जो है, उसमें ये रखा जा रहा है टारगेट कि बहुत जल्दी बहुत कुछ अचीव किया जाए इसमें। इससे क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग की कंडीशंस ठीक होगी, पॉल्यूशन कम होगा और हेल्दियर एनवायरनमेंट क्रिएट होगा। बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन हमारा व्हीकल से ही होता है, व्हीकुलर पॉल्यूशन जो होता है वो बहुत ज़्यादा सल्फर, लेड, ये सब बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है एटमॉस्फेयर में। कार्बन की तो पार्टिकल्स रहते ही हैं, सूट्स भी होते हैं, साथ साथ में बहुत सारे ग्लोबल वार्मिंग गैसेस होते हैं जो कि ग्लोबल वार्मिंग में ओजोन को होल होल प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो लगभग ये एक स्कीम के थ्रू आ रहा है, कौन सा? Faster adoption and manufacturing of electric vehicle, इसे कहते हैं फेम। देखिए अब एग्जाम में देखने को आपको फेम मिल जाएगा। FAME scheme is related to what, तो आपको याद होना चाहिए FAME stands for faster adoption and manufacturing of electric vehicle. ये स्कीम का फेज टू है, याद रखिएगा। फेज टू में लगभग 7432 पब्लिक फास्ट चार्जिंग स्टेशंस पूरे कंट्री में सेटअप किया जाएगा। अभी की बात कर लेते हैं हाल फिलहाल की, तो 6586 चार्जिंग स्टेशंस लगे हैं हमारे पूरी कंट्री में। और ये जो मूव है इसको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए, इनकरेज करने के लिए और भी बहुत सारे स्कीम्स हैं। एक काम कीजिएगा, आप गूगल कीजिएगा कि ऐसे कौन-कौन से स्कीम हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लाए गए हैं in the field of electric vehicle. तो कुछ ऐसे भी आपको मिलेंगे जिसमें लोन प्रोवाइड किया जाता है, सब्सिडी प्रोवाइड किया जाता है कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल पे मूव करो। तो कुछ देखना, अगर आपको मिले तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है ना। चलिए, और हम लोग बात करते हैं फेम जो है, ये जो स्कीम है ये कब से स्टार्ट हुआ था? 2015 से स्टार्ट हुआ था, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग नए current अफेयर की तरफ मूव करते हैं। प्रधानमंत्री वन धन विकास योजना, इसके बारे में कुछ अपडेट्स है, ये समझते हैं। प्रधानमंत्री वन धन विकास योजना, देखिए बेसिकली क्या होता है ना, ट्राइबल्स होता है ना, ट्राइफेड, ट्राइबल्स की जो नोडल मिनिस्ट्री है, आप सब डिपार्टमेंट है एक तरीके से समझिए, उसका उनका कहना है कि जैसे बहुत सारे ट्राइबल्स रहते हैं, जैसे मुंडा हो, संथाल, बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स हैं जो हर जगह रहते हैं, वो उनके पास कुछ कमाई का जरिया है नहीं। अगर किसी के पास लाइवलीहुड कनेक्टिविटी नहीं है मान लीजिए, तो उसको हम लोग मेन स्ट्रीम कनेक्शन से कैसे जोड़ेंगे, उसको हम लोग मेन स्ट्रीम कनेक्शन से कैसे जोड़ेंगे? तो एक तरीका है, उनको मार्केट लाइए, उनको उनके लिए एक पोर्टल बनाइए। जैसे मान लीजिए कुछ ट्राइब्स हैं, वो हनी प्रोसेसिंग करते हैं, हनी को नेचुरली एक्सट्रैक्ट करते हैं मान लीजिए सुंदरवन से, ठीक है, तो उस हनी को हमें मार्केट में पहुंचाना है। ऐसा बहुत सारा इनिशिएटिव चला है और चलाया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये जो कनेक्टिविटी होगा ना आपस में, इसके लिए एक पोर्टल बनाया गया है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने लोकसभा में इसके एक स्टेटमेंट दिया है कि लगभग 15 लाख रुपीस पर वन धन विकास केंद्र, जो, जो सेंटर खोला जाएगा वन धन विकास केंद्र, उस पर 15 लाख रुपीस ईच को दिया जाएगा अंडर प्रधानमंत्री वन धन विकास योजना पीएमजेवीएम के तहत। अगर हम लोग बात कर ले प्रधानमंत्री वन धन विकास योजना की, तो इसको लॉन्च किया गया 2018 में, और इसका बस बेसिक एम यही था कि कैसे भी ट्राइबल इनकम्स को प्रमोट करना through by the method of value addition of tribal products. तो ट्राइबल प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे वो मान लो कि दौड़ी बनाते हैं, लकड़ी के हैंड हैंड क्राफ्ट्स बनाते हैं, फैंस बनाते हैं, चेयर्स बनाते हैं, हनी बी एक्सट्रैक्ट करते हैं, डिफरेंट मेडिसिन बनाते हैं, भृंगराज की तेल बनाते हैं। तो ये उनका अपना प्रॉपर नेचुरल वेज है, उसको प्रमोट करना थ्रू द, अब इनका बस विकास एक तरीके से समझो तो इंप्रूव करना है ट्राइबल इनकम्स को। और ये जो स्कीम होगा वो इंप्लीमेंट किया जाएगा by ministry of tribal affairs as a nodal department, ठीक है ना। नोडल डिपार्टमेंट कहने का ये मतलब है एक तरीके से ये एक, एक तरीके से स्टैक बनाएंगे, यहाँ पे ये लोग आओ विजिट करो, यहाँ पे इनको प्रमोट करो, ठीक है। आप कभी इस्कॉन टेम्पल जाते होगे तो देखते होगे बीच में एक, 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 एक स्टोर टाइप का रहता है जहाँ पे खादी के कपड़े फिर बहुत सारे बुक्स ये सब मिलते रहते हैं, ठीक है। तो tribal cooperative market development federation of India, जिसको हम लोग ट्राइफेड कहते हैं, ये एक नोडल एजेंसी होगी नेशनल लेवल पे, ये भी ध्यान रखिएगा आप। ट्राइफेड का फुल फॉर्म है tribal cooperative marketing development federation of India limited, ठीक है। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा ट्राइफेड के बारे में जान लेते हैं, हर एक स्टैटिक फैक्ट्स को क्लियर करते चलना चाहिए। तो ट्राइफेड का एस्टेब्लिशमेंट हुआ 1987 में under multi state cooperative societies act 1984। अब आप मेरे को बताइएगा कि अभी मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव्स कोऑपरेशंस किसके हाथ में है, ठीक है। चलिए, by the government of India as a national level cooperative body it was. अब देखिए कोऑपरेटिव्स क्या होता है ना, एक तरीके का आप कह सकते हो, एक चीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, कोऑपरेटिव्स बैंक्स होते हैं या नहीं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, कोऑपरेटिव्स बनाने का गवर्नमेंट का मकसद क्या होता है? तो मकसद होता है ऐसे लोगों को, ट्राइबल्स हो गए, विलेजर्स हो गए, रूरल बैकग्राउंड्स के लोग हो गए, उनको सपोर्ट करना, उनको कोऑपरेट करना बाय एनी फाइनेंशियल सर, जैसे लोन प्रोवाइड करके हो गया, कोई स्कीम्स प्रोवाइड करके हो गया, यूरिया प्रोवाइड कर, कर दिए हम लोग, तो इस तरीके का स्कीम, ठीक है ना। और अगर हम लोग बात करें ट्राइफेड के बारे में तो ये इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल आती है आपको ministry of welfare of India के अंदर। इसकी ऑब्जेक्टिव तो आपको पता है, socio economic development of tribals peoples in the country by the way of marketing development of the tribal products, बिल्कुल। अ टिपिकल वनधन विकास केंद्र कॉन्स्टिट्यूट्स, अगर एक हम लोग वनधन विकास केंद्र की बात करें नॉर्मल वे में, तो लगभग 10 ट्राइबल वनधन विकास सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़े होते हैं। तो ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होंगे ना, वो आपको ट्राइबल हैंडीक्राफ्ट आर्टिसन से भी कंसिस्ट करेंगे, साथ में ही लगभग 300 बेनिफिशियरीज पर केंद्र में होगी, ठीक है ना। चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट करंट अफेयर पे। नेक्स्ट करंट अफेयर देख लेते हैं। एजुकेशन मिनिस्ट्री ने सेलेक्ट किया है लगभग 9000 स्कूल्स को अपने flagship programme Pradhan Mantri school for rising India scheme. Flagship कहने का ये मतलब होता है कि ये स्टार्ट किया जा रहा है, इसको चेक किया जाएगा, अगर ये एप्लीकेबल होगा तो इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। एक फ्लैगशिप कहने का मतलब एक तरीके से समझिए कि ये स्टार्ट इन्हीं के द्वारा किया गया है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने शॉर्टलिस्ट किया है 9000 स्कूल्स को पूरे कंट्री में अपने फ्लैगशिप प्रोग्राम के द्वारा। कौन सा प्रोग्राम है वो? प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया, इसको पीएम श्री कहते हैं। याद रखिएगा, एग्जाम में पीएम श्री दिखा मिल जाएगा, कहीं भी ये लिखा नहीं होगा प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया, और किस चीज से रिलेटेड है तो आपको याद रखिएगा ये रिलेटेड है एजुकेशन मिनिस्ट्री से, ठीक है ना।
अब जो इंस्टीट्यूशंस को सेलेक्ट किया गया ना, उनको सिक्स पैरामीटर्स पे सेलेक्ट किया गया है, जैसे करिकुलम, क्या करिकुलम एक्टिविटीज़ करवाते हैं वो, एसएसएन इंफ्रास्ट्रक्चर पे, ह्यूमन रिसोर्स पे, जेंडर इक्वलिटी पे एंड वेयर, ये सारी चीज़ों को एसेस करके इनको सेलेक्ट किया जाएगा। अब पीएम श्री है क्या ये समझ लेते हैं। पीएम मोदी ने अनाउंस किया था ये स्कीम को 5 सितंबर 2022 को। यह एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होगा। इसका एम है आपको अपग्रेड करना एंड डेवलप करना अराउंड 14,500 स्कूल्स। तो आप देख लीजिए, अब ये लोग, अब बीजेपी वाले जो है अब स्कूल पे फोकस कर रहे हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर की तरफ। तो कश्मीर की हैं आलिया मीर, जिनको ऑनर किया गया है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड 2023 के के लिए, ठीक है ना। आलिया मीर जो है वो एक वुमेन है जम्मू एंड कश्मीर से, जिनको ऑनर किया गया है world wild life conservation award किनके द्वारा, तो एडमिनिस्ट्रेशन किस चीज़ के लिए, for her conservation efforts in the region. बहुत ज़्यादा कंजर्वेशन एफर्ट्स लगाई हैं ये, इसके लिए इनको मिला है ये अवार्ड। अब जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने फैसिलिटेट किया है इनको वाइल्ड लाइफ ऑनर अवार्ड से, इस बात का ध्यान रखना है। ये पहली वुमेन है कश्मीर से जिन्होंने work for the charity wild life SOS organisation which is the part of wild life research team, rescue team. तो वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू टीम की एक पार्ट है, एक एम्बिट है, जिसके अंदर में charity wild life SOS organisation है, उस, उसके तहत ये कंजर्वेशन में बहुत ज़्यादा काम की थी कश्मीर की आलिया मीर, जिनको ऑनर किया गया है इस अवार्ड से, ठीक है ना। और उनका जो अचीवमेंट है वो bear rescue, bear rescue Kashmir में काफ़ी ज़्यादा रहा है उन, उनके लिए, और साथ साथ में रिलीज ऑफ वाइल्ड एनिमल्स पे ज़्यादा फोकस किए हैं ये, इसीलिए इनको ये अवार्ड मिला है, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग लास्ट करंट अफेयर देख लेते हैं आज का। देखिए, स्कॉटलैंड के पार्लियामेंट ने कंफर्म किया है हुमजा यूसुफ जी को एज न्यू फर्स्ट मिनिस्टर। याद रखिएगा, अपने नए फर्स्ट मिनिस्टर, इनकी खासियत क्या है आखिर, ये हुमजा यूसुफ जी में ऐसी क्या बात हो गई, क्या क्या कंडीशंस आ गई जो ये न्यूज़ में है। सबसे पहली बात, ये यंगेस्ट फर्स्ट मिनिस्टर बने हैं, ये यंगेस्ट फर्स्ट मिनिस्टर बने हैं एंड वो भी फर्स्ट मुस्लिम लीडर बने हैं इस गवर्नमेंट के किसी भी वेस्टर्न यूरोप वाले रीजन में, इसीलिए ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। 2012 में यूसुफ जो है, हुमजा यूसुफ, वो पहले मुस्लिम जो अपॉइंट किए गए थे स्कॉटिश गवर्नमेंट के रीजन में, स्कॉटिश गवर्नमेंट के मेंबर में, ठीक है ना। और वो उस वक्त ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर बने थे 2016 में, ये भी याद रखिएगा। हुमजा यूसुफ जो है वो हिस्ट्री क्रिएट किया गया है ऐसे यंगेस्ट एवर लीडर बनने में, वो भी स्कॉटिश गवर्नमेंट में, ऐसा आज से पहले नहीं हुआ था। तो आप समझ सकते हो कि वो लोग अभी भी कितना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, कितना ज़्यादा डिफरेंसेस क्रिएट करते थे, लेकिन अब ये धीरे धीरे चेंज हो रहा है, ठीक है ना। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो you can join my Telegram channel IAS Simplified, ठीक है। एक अप्रैल से आई प्रॉमिस यू ऑल कि करंट अफेयर हमारा एकदम सुबह आएगा और with with more mature content, with more mature diversification, 10 A M से पहले आपको करंट अफेयर मिल जाएगा एक अप्रैल से, ठीक है ना। चलिए बीपीएससी 69 की भी प्रिपरेशन स्टार्ट करने वाला हूँ, एकदम इंटीग्रेटेड चलेगा, 68 मेंस के साथ ही चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। 69 प्रीलिम्स और मेंस के साथ प्रिपरेशन करना हो तो आप जुड़ सकते हो मेरे चैनल से, ठीक है। Thank you.